Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandui and I hope everyone of you is doing absolutely amazing, last 50 days remaining, sir, डरा रहे हो की क्या गर रहे हो, बता रहो से 50 days remaining, अब एना the most important thing in this 50 days, I am going to tell you in this video, ठीक है, but वीडियो को आगे सुनने से पहले, सब्सक्राइब के बेना टिप सुनते हो ना तो वो काम नहीं आती है, तो बले सब्सक्राइब को रहे हो, उसके लिए पसंद आए, तो लाइक ज़रूर दबाना, अब मेरी बात ध्यान सा सुनना, last 50 days है, ठीक है, क्या sufficient है, sir, मैं बूलो आपकी जो भी position हो, it is sufficient, I'll tell you why, CA जितना game, hard work का है, महनत का है, physical activity का है, ठीक है, but उतना ही mental toughness का है, अब जो last 50 days में जो लोग होते हैं न, वो यहां से गिरना शुरू हो जाएंगे, और ideally आप बोलते हो न, CA का result 10-15% है, नहीं, CA का result 10-15% नहीं है, उसे कहीं जादा है, sir, ऐसे कैसे, क्योंकि भले ही आप बोलते हो, 100 में से 11 या 15 लोग पास हुए, लेकिन ideally वो सारे 100%, 100% efficiency पे पेपर देही नहीं पाए, क्योंकि या तो वो hard work में रहे गए, या फिर जो hard work cover कर गए, वो यहां से रहे गए, mental game से, right, तो ideally out of 100, only 50 are able to give the attempt with 100% efficiency और 100% melted toughness के साथ, तो passing rate बहुत जादा होता है, comparatively, तो मैं आपको यह कह रहा हो कि अपने को अगर मेहनत करते चल रहे है, तो यहां से नहीं गिरना है, अब सब मेहनत कित मेरे 2 group थे, मेरा 15th मार्श तक, हैना, 1st reading हुआ था, that is, I had only 45 days to revise everything, और उसमें भी मेरा audit चल रहा था, सुबह के time पे classes वगेरा, तो आप समझे रहो मेरा effectively 7th subject ही हुआ था, 45 days, तो आप बोलोगे, सा, आप तो scholar थे, को scholar नहीं था, मेरी कोई rank वगेरा नहीं थी, still I clear, why, because दे रहे हो, दो group दे रहे हो, जैसी position हो, plan out your things, 50 दिन है, लिखो कि क्या क्या आपका बाकी है, कितना कितना cover करना है, it is not necessary कि आपको हर्चतिक में 5 revision ही करने है, 4 ही करने, अरे जितना करो sufficient है, लेकिन कर लेना, तो अभी से अपने 2 चीज़े ध्यान रखेंगे, पहली, जितना अभी दिन बचा है, उसमें जीतोड मेहनत करेंगे, और जो अपने हिसाब से best लगता है, उतना अचीव करने का try करेंगे, यह नहीं कि इसका 4 revision हो गया, तो मेरा 1 ही हो रहा है, उसका 5 हो गया, मेरा 2 ही हो रहा, चलता है, it is fine, जितना अपने हिसाब से best कर सकते हो, अचीव कर अचीव करेंगे, ठीके, आज की बाद यह नहीं कि सर, मेरा है ना, मेरे को पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, मेरे को पैनिक हो रहा है, यह नहीं करना है, ठीके, जो भी situation हो, देखो 10 दिन में एक दिन ऐसा आएगा, जहां पढ़ाई नहीं होती है, ठीके, accept it, इंसान है, नहीं की मेरे को ऐसा लगता है, किया है आप निकल जाओगे, आप महनत करते चलोगे ना, निकल जाओगे, बस वो एक दिन के चक्कर में आगे के चार दिन बर्माद होगे, दिक्कत पते है क्या होगी, वो चार दिन में आप जितना अचीव कर पाओगे ना, वो आपका फिर कम करता था लेकिन अभी आप बोलोगे सब आखरी के दो महीने ब्रेकर ना अफोर्ड नहीं कर सकते तो उस दिन पे सबसे इजी टॉपिक जो आपको एकदम पसंद है बेहत तरीकर से पसंद है कोई इसी टॉपिक वो उठा के बैठ जा और उसको रिवाइस कर लो जब कोई चीज आप अचीव करने लग जाओगा ना आटोमाटिकल आपको confidence आ जाएगा मतलब वो एक दिन के लाप अपना planner break करके कुछ out out the box कर सकते हो सबसे easier टॉपिक करना जैसे मुझे लगा तै एक बर किया ट्राइ करूँगा ठीक है और वीडियो पसंदा लाइक ज़रूर करना और आज से promise करो कि physically mentally दोनों तरह कर तफ रहेंगे सर कमेंट सेक्षन में promise करके जाना so thank you so much बाबाई लों take care see you all